Hey everyone, today in this video we will discuss about infrared radiation therapy, जो आपकी रेडिएशन थेरेपीज़ होती हैं जिसमें रेडिएशंस का यूज़ होता है। This is also known as actinotherapy. Electromagnetic spectrum के अंदर जो आपकी IRR होती है यानी कि इंफ्रारेड रेज होती हैं, ये आपकी विजिबल लाइट और माइक्रोवेव के बीच में लाई करती है। इसकी वेवलेंथ 750 से 4 लाख नैनोमीटर तक रहती है। IRR के प्रोडक्शन की बात करें तो कोई भी हीटेड मटेरियल IRR प्रोड्यूस कर सकता है। Its wavelength determined by its temperature. जो मोस्ट कन्वीनियंट मेथड है IRR प्रोड्यूस करने का वो है कि आप किसी रेजिस्टेंस वायर को हीट अप करके इलेक्ट्रिक करंट उसमें से पास करेंगे तो वो रेजिस्टेंस वायर हीट अप हो जाएगी, जिससे IRR प्रोड्यूस होगा। अब इसके जो सोर्सेज हैं, एक तो सन है इसका नेचुरल सोर्स, लेकिन जो हम यूज़ करते हैं that is the artificial lamps. Artificial जो लैम्प्स हम यूटिलाइज़ करते हैं IRR को प्रोड्यूस करने के लिए, वो दो तरीके की लैम्प्स होती हैं। कुछ Luminous लैम्प्स होती हैं और एक जो होता है आपके कुछ non Luminous लैम्प्स होती हैं। इन दोनों में डिफरेंस क्या है वो मैं आपका क्लियर करती हूँ। जो Luminous लैम्प्स होती है ना, इसमें इलेक्ट्रिकली हीटेड फिलामेंट जो है IRR प्रोड्यूस करता है, वो आपका क्वार्ट्स भी हो सकता है, टंगस्टन भी हो सकता है। लेकिन non Luminous लैम्प्स के अंदर जो आपका IRR प्रोड्यूस होता है वो एक रेजिस्टेंस वायर को हीटअप करके होता है, कॉइल्ड वायर को हीटअप करके होता है। तो जो Luminous लैम्प्स हैं जिसमें आपने फिलामेंट यूज़ किया है उसमें कुछ विजिबल लाइट्स भी आती है, विजिबल रेज भी आती है IR के साथ। non luminous के अंदर सिर्फ आपको IR मिलता है, यानी इंफ्रारेड रेडिएशन ही मिलती है लैम्प्स में से। जो आपके Luminous लैम्प्स हैं उसका पेनिट्रेशन देखें तो ये डीप पेनिट्रेट करता है, फाइव टू टेन मिलीमीटर तक ये पेनिट्रेट कर जाता है, यानी कि इसमें आपका डर्मिस, एपिडर्मिस, सबक्यूटेनियस सब कवर हो जाएगा। लेकिन जो आपके non Luminous लैम्प्स हैं ये टू मिलीमीटर तक ही आपका पेनिट्रेट करती हैं, तो इसमें सिर्फ एपिडर्मिस और डर्मिस ही तक ही पेनिट्रेशन हो पाता है। Luminous लैम्प्स को आप क्रोनिक इन्फ्लेमेशन के केसेस में यूज़ कर सकते हैं। पेन को रिड्यूस करता है ये काउंटर इरिटेंट इफेक्ट प्रोड्यूस करके। फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स तक इसे दिया जाता है और जो इसका डिस्टेंस होता है lamp का वो फोर्टी से सिक्सटी सेंटीमीटर तक के डिस्टेंस में आपको यूज़ करना होता है। जो आपके non Luminous लैम्प्स होती हैं ये आप एक्यूट इन्फ्लेमेशन के केसेस में दे सकते हैं। ये भी आपका पॉइंट पेन जो है वो रिड्यूस करता है, लेकिन ये जो पेन रिड्यूस करता है वाया सेडेटिव इफेक्ट, ठीक है, एक सेडेटिव इफेक्ट प्रोड्यूस करके आपका पेन रिड्यूस करता है। इसे ट्वेंटी से थर्टी मिनट्स तक दे सकते हैं और जो इसमें डिस्टेंस है ना वो Luminous lamp के कंपैरिजन में ज़्यादा होता है, सेवेंटी फाइव से नाइन्टी सेंटीमीटर तक के डिस्टेंस में आपको ये देना होता है। इफ़ेक्ट्स की बात करें तो it's create some physiological effect, जिसमें आप जब lamp को यूज़ करते हैं, मतलब इंफ्रारेड रेडिएशंस को यूज़ करते हैं, तो आपका वैसोडाइलेटेशन होता है। वैसोडाइलेटेशन की वजह से आपका ब्लड सर्कुलेशन इन्हांस हो जाता है, ऑक्सीजन का सप्लाई इन्हांस हो जाता है, न्यूट्रिएंट का सप्लाई, वीनस ड्रेनेज, ये सारी चीज़ें आपकी इन्हांस हो जाती हैं हीटअप होने की वजह से। और इसी का थेरेप्यूटिक इफेक्ट हमें दिखता है कि इस सारी कंडीशंस, इन सारे सर्कमस्टांसेस की वजह से आपका पेन जो है वो रिलीफ होता है।
न्यूरोलॉजिकली ये आपके मसल को रिलैक्स करता है, पेन को रिड्यूस करता है, स्पाज्म को रिड्यूस करता है। इसके कुछ मेटाबॉलिक इफेक्ट्स भी हैं, जैसे आपका टेम्परेचर राइज हुआ तो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ भी इंक्रीज़ हो गई, जिसमें आपका ब्लड फ्लो इंक्रीज़ हो गया, मसल का टोन डिक्रीज़ हो जाता है, स्पाज्म कम होता है। क्लियर है? नेक्स्ट हम बात करते हैं इसके इंडिकेशंस की और कॉन्ट्रा इंडिकेशंस की। सो, जो इंडिकेशंस है ना, ये आपके पेन को रिड्यूस करने में हेल्प करता है, मसल स्पाज्म को रिड्यूस करने में हेल्प करता है, जॉइंट स्टिफनेस है उसे रिड्यूस करने में हेल्प करता है, ये आपकी हीलिंग को एक्सेलरेट करता है, आपका सर्कुलेशन इससे इम्प्रूव होता है, इडीमा रिड्यूस होता है, स्वेटिंग इन स्वेटिंग होता है पेशेंट के अंदर तो बाद में एक कूलिंग इफेक्ट भी देता है, और इलास्टिसिटी जो होती है टिश्यू की उसको इंक्रीज़ कर देता है। कॉन्ट्रा इंडिकेशंस की बात करें तो as same as all electrotherapy modalities के साथ जो contraindication थी इसमें भी सेम ही होती हैं। आपका कोई सेंसेशन लॉस हो, इम्पेयर्ड सर्कुलेशन हो, डर्माटोलॉजिकल कंडीशन हो, स्किन में किसी तरीके का इन्फेक्शन हो, रैश हो, इरिटेंट हो, वहाँ पे आप अप्लाई नहीं कर सकते। मेटल इम्प्लांट है नहीं दे सकते, आइज़ पे नहीं दे सकते। Age is a factor for IRR. जो एज है यानी जो बहुत ज़्यादा कम एज के छोटे बच्चे हैं वहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते। बहुत ज़्यादा ओल्ड एज है, कोऑपरेटिव पेशेंट नहीं है, तब अप्लाई नहीं कर सकते। डीप एक्सरे थेरेपी पेशेंट ने ले रखा है, आप IRR यूटिलाइज नहीं कर सकते हैं। इन्फेक्शन या ट्यूमर के केस में भी यूज़ नहीं किया जाता है। अब IRR lamp को आप जो देखेंगे तो इस lamp के अंदर आपको एक इसके पार्ट्स देखें तो एक lamp शेड होता है, एक कॉइल इसके अंदर होती है एम्बेडेड फायर क्ले के अंदर, एक पैराबॉलिक रिफ्लेक्टर होता है जहाँ से आपके जो रेज हैं वो रिफ्लेक्ट्स होती हैं, एक एडजस्टेबल स्टैंड होता है जिसे आप एडजस्ट कर सकते हैं, जैसे कि आपका जो टिश्यू है, जो डिज़ायर एरिया है जहाँ पे आपको ट्रीटमेंट देना है, कोशिश करना है कि आप उसके 90 डिग्री पे lamp को रखें। ये सेम चीज़ आपको बाकी ट्रीटमेंट्स में भी करनी है, राइट। फ्लेक्सिबिलिटी, फ्लेक्सिबल फ्रेम होता है जिसकी फ्लेक्सिबिलिटी आपको आप एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद इंटेंसिटी को आप रेगुलेट कर सकते हैं। इंटेंसिटी रेगुलेट करने के लिए आपका नॉब प्रेजेंट होता है तो आप पेशेंट के टॉलरेंस के हिसाब से इंटेंसिटी दे सकते हैं। एक सपोर्ट पोल होता है और बाकी आपका स्टैंड होता है। So this is all about infrared radiation therapy. Hope you guys like the video. Please share, subscribe and support. Bye bye, take care.